हेलो एब्रिवन हावर योल आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे प्यारे बच्चों आज का जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे 12th क्लास का एक बहुत ही important topic magnetic field at the center of current carrying loop तो चली देखते हैं कैसे हम find करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर मैंने topic की देखो लिखा हुआ है ओरड़ी magnetic field हम find करेंगे कहां पर at the center of current carrying loop यह लूप आप देख परेंगे इस इस में क्या हो रहा current flow करा current कितना flow कर रहा है यहां पर current i current flow कर रहा ओके तो find कहां पर करना हमने magnetic field find करना है तो अगर current carrying loop के center पर इस तरह से हमने magnetic field find करना है यहां पर हम क्या करना है एक तरह से देखो small line element की वज़े से db हम यहां पर देखो क्यों लिखते है क्योंकि line का हमने एक छोटे से तुकड़े में जो current flow कर रहा है उसकी वज़े से वहां पर हमने field find किया है तो field क्या होगा small होगा field की value कम होगी that's why यहां पर हम db लिखते हैं mathematical हमारे पास formula जो आता है db equal to mu naught by 4 pi idl sin theta by r square यह हमारे पास formula देखो यह constant quantity है mu naught जैसे कि आपको पता है magnetic permeability होती है free space की जिसको हम absolute magnetic permeability भी बोल देते हैं i क्या है loop के अंदर current flow कर रहे है dl क्या है line element इस loop के ऊपर छोटा सा टुकुड़ा मैंने ले लिया है इस बहुत बड़े एक loop है बहुत बड़े एक wire है जिसका चोटा मोटा टुकुड़ा मैंने लिया है dl उसको मैं बोलूँगा line element जो मैंने बापी लिखा थीटा क्या है यहां पर थीटा इस दा अंगल between current element and the position vector of the point, यहां पर आप देख सकते हैं position vector के दुकर यह जो radius है, यही एक तरह से position vector जो के r है, और यह है direction, किस की direction है current element की, loop के ओपर कहीं पर भी आपने अगर current element के direction देखनी है तो वहाँ पर आप tangent draw करोगे जैसे कि आपको पता है तो प्टा tangent के बीच में आपको पता circle के ओपर कहीं पर भी आप tangent बनाते हो तो radius के साथ जो direction जो बनती है जो angle जो बनता है वो 90 degree का बनता है यहाँ पर मैंने लिखा theta is equal to 90 degree divided by r square r क्या है यहाँ पर जो loop है और उसकी radius है यह पर आप ऐसे ही बोल सकते हो r जो है वो line element से current element से उस point की दूरी है जहाँ पर आपने magnetic field find करना है तो यह हमारे पास formula है अब देखो अगर मैं theta को यहाँ पर 90 replace कर देता हूँ formula में by r square क्योंकि sin 90 जो है 1 होता है अब देखिए कैसे आप find करो ही तो यह जो हमने लिखा यहाँ पर यह जो मैंने यहाँ लिखा db यह db क्या है this is the value of magnetic field at point o due to only small line element small current element छोटा सा मैंने टुकड़ा लिया loop के उपर शिर्फ उसकी बज़ेसे जो field लगा वो मैंने बता दिया मेरे तो पूरे loop की वज़े से लुप के नर्थ जो current flow कर रहा है उस पूरे loop क्यूजे से center के field find करना है तो बैटा उस के लिए आपको क्या करना होतक है जिससे आपको पता जब यह आप total करते हो जोड़ने के लिए हम यह तो summation का का यूजW करते हैं या तो हम समिशन का यूजज़ करते हैं या फिर हम integration का यूज़ करती हैं हमारे पास 20 क्या यूज़ करेंगी यहां पर हम integrate करेंगे integration का यूज़ करेंगे क्मकूं कि summation discrete quantities के लिए ही अपलाई होता है तो देख बक्टा हम isolated total magnetic field at point O due to whole loop complete wire total के लिए मैं B से लिख देता हूँ तो B निकाल ले के लिए मेरे को integration करना पड़ेगा किसका DB का integration करना पड़ेगा आप integration का symbol देखा आपको पता है integration का यह symbol होते लेकिन मैं यहापे circle भी लगाया है circle यहापे क्यों अपलाई किया है क्यों कि यहाँ पर हम integration करेंगे हम क्या करेंगे यहाँ यहाँ पर line integration होगा over the close loop loop close है that so यहाँ पर मैंने circle लगा दिया है integration होगा उस loop के उपर उस line के उपर अब यहाँ पर देखो मैंने देखा mu note by 4 pi idl by r square यह DB की value मैंने previous slide से जो है लिए है अब integration आपको पता है integration काय से करते हैं integration जब भी हम करते हैं integration के अंदर जो भी quantity constant होती है उनको हम integration के operator से पहले ही लिख देते हैं बाहर लिखते है mu note by 4 pi i by r square यह constant है current भी constant है radius भी constant है loop की dl को हमने integrate करना है तो पीटा dl को जब इंटिग्रेट करोगे देखो dl क्या है एक छोटा सा टुकुडा है इस वायर का इस लूप का जब आप उसको integrate करोगे छोटे छोटे इस तरह के टुकुडो को आप एड़ करोगे सभी को तो पूरे loop की length आएगी पूरे circle की length आएगी और पूरे circle की length का meaning है कि circle का circumference जिसको हम बोलते हैं 2 pi r r radius है तो यहाँ पर आएगा dl को integrate करके मेरे पस आएगा 2 pi r इसको जब मैं cancel करोगे 2 pi से यहाँ पर 2 आएगा r से यह power cancel होगी आपको formula मिलता है b is equal to mu note mu note i by 2 r क्या formula मिलता आपको mu note i by 2 r यह आपको formula मिलता है तो यह तो एक अगर single loop है तो single loop में अगर i current flow करेगा और जिसकी radius अगर r होगी तो magnetic field center पर इतना होगा लेकिन कई बार देखो practically हम को देखने में क्या आता है practically जो हम देखते हैं practically हम देखते हैं कि कोई भी जो loop होता है वहाँ पर single turn नहीं होता simple एक turn नहीं होता वहाँ पर भूत सरे turn होते हैं भूत सारे लपेटे होते हैं तो अगर number of turns जो है n है अगर number of turn एन है तो loop के center पर जो magnetic field होगा जो अग how turning के वज़े इतना field है दूसरे turn के बज़े से भी इतना field होगा तो यहाँ पर अब NB यहाँ पे place करोगे, ठीक है, अब बात करते हैं direction की, direction क्या होगी, तो direction देखें जैसे आप इस तरह का loop है, और loop में current ऐसे clock wedge flow कर रहा है, तो यहाँ पे आप right hand thumb rule apply कर सकते हैं, कौन सा rule apply कर सकते हैं, right hand thumb rule, तो right hand thumb rule apply करके, मैं यहाँ पे center पे O point पर magnetic field की direction बता सकता हूँ, जैसे आप यह देखिए, right hand thumb rule क्या गया था, आप wire को आप right hand बे hold करेंगे, किस तरह से hold करना है, कि जिदर current जाए thumb आपका उदर होना चीए, इस तरह से मैंने इसको hold किया, तो O point पर आप मेरी finger सी moment देखिए, O point पर finger जो वो inside जा रही है, enter कर रही है, that's why O point पर जो magnetic field होगा, वो क्या होगा, perpendicular to plane of board, यह board जो है, इसके perpendicular होगा, और inward होगा, outward नहीं होगा, बहले कि inward, ऐसे, अंदर की तरह field जा रहा है, तो आप देख सकते हैं, right and thumb rule लोगा के, magnetic field की direction भी यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, तो यह था हमारा topic, छोटा से एक topic था कि current carrying loop के वज़िसे, आप center पर magnetic field की इस तरह से find करते हैं, I hope कि आपको यह topic समझ में आया होगा, thank you.